भई यह एक 10,000 की Apple Pencil versus यह एक 5,000 में आने वाला Crayon iPad पे लिखने के लिए दोनों ही same काम करते हैं और drawing के लिए Apple Pencil में pressure sensitivity है जिससे ऐसे जोर से दबाने पर मोटी और पतली राइन आती है पर बस Apple Pencil को यह iPad में magnetically चिपका के चार्ज कर सकते हो भई इस Crayon में low battery का light जलती, cable लगा के चार्ज करना पड़ेगा इवन यह on-off करने के एक button भी है भई एपल Pencil में hover का function है जिससे हवा से काम करती है ऐसे इस तरह से preview दिखेगा, pointer की location दिखती है पर एपल Pencil में double tap करके आप eraser और pane के बीच में shift कर सकते हो आपर पेंसिल भगते ही रहती है यह एक जगह रुख जाता है